सोनीपत जिले में आज कोरोना वायरस ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। आज सोनीपत जिले में 218 नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं और अब सोनीपत जिले में पॉजिटिव मरीजों का जो मामला है अब बढ़कर 6222 हो गया है और आज जो पॉजिटिव केस आए हैं उनमें से पिचहत्तर महिलाएं इसमें शामिल हैं। और जहां तक अब बात करें गोहाना की, गोहाना में भी आज 28 मामले सामने आए हैं। इसमें एक जो मामला है सब्जी मंडी में है, एक देवी नगर गोहाना में है, एक गोहाना का ही सेक्टर सात में कोरोना पॉजिटिव मिला है, एक उत्तम नगर में एक मामला मिला है, एक ओल्ड अनाज मंडी गोहाना में मिला है, एक मेन बाजार गोहाना में एक कोरोना संक्रमित मिला है, बड़ौदा रोड गोहाना में भी एक पांच कोरोना संक्रमित मिले हैं और गोहाना शहर की मुगलपुरा क्षेत्र में छः कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। विष्णु नगर में एक, चिड़ाना गांव में एक, बड़ौता में एक, महारा गांव में एक, पिनाना गांव में एक और पीजीआई खानपुर में भी एक कोरोना संक्रमित मिला है। वहीं बात करें गढ़ी उजाले खां में भी एक कोरोना संक्रमित मिला है। इसके अलावा राणा खेड़ी में एक, नूरनखेड़ा में भी एक कोरोना संक्रमित मिला है। लगातार सोनीपत जिले में कोरोना संक्रमित के जो मामले हैं बढ़ते जा रहे हैं, एक चिंता का विषय बनता जा रहा है। इसके अलावा हम बात करें तो राई में आज मुरथल में भी कुछ होटल्स पर कोरोना संक्रमित मिले हैं। हम आपको बता दें कि तीन कोरोना संक्रमित जो है रसोई ढाबे पर मिले हैं, जिनकी उम्र जो है एक की 26 साल है, एक की 19 साल है और एक 42 वर्षीय है। लगातार ढाबों पर भी आज गन्नौर में भी कुछ ढाबों पर कोरोना संक्रमित मिले हैं और सरकार लगातार लोगों को आगाह कर रही है कि आप इस कोरोना वायरस से बचें और लगातार कोरोना वायरस के जो मामले हैं ढाबों पर भी बढ़ रहे हैं। पिछले दिनों सुखदेव ढाबे पर भी, उसके साथ गरम धरम ढाबे पर भी, पहलवान ढाबे पर भी, झिलमिल ढाबे पर भी, इसके अलावा कनक गार्डन पे भी कोरोना संक्रमित मिले थे। और आज जो है राई में रसोई ढाबा है, वहाँ पर भी तीन कोरोना संक्रमित मिले हैं। गन्नौर में भी एक दो ढाबे पर कोरोना संक्रमित मिले हैं। आप सुरक्षित रहें, सचेत रहें।